नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसी चमत्कारी चीज के सेवन की विधि के बारे में बताएंगे। यदि आप इसका सेवन रात भर पानी में भिगोकर कर लेते हैं तो आपके शरीर को इससे बहुत सारे चमत्कारी फायदे होंगे। चाहे आपको डायबिटीज की समस्या हो, Uric acid की समस्या हो, कोलेस्ट्रॉल बढ़ गया हो, मोटापा हो, जोड़ों में दर्द, कमर में दर्द या फिर कैल्शियम की कमी रहती हो, दोस्तों इन सब समस्याओं का ये एक कारगर इलाज है। और यदि मैं बात करूं कैल्शियम की, हड्डियों की कमजोरी की, तो दोस्तों हड्डियों की कमजोरी की सबसे मुख्य वजह होती है कैल्शियम की कमी। और हमारे शरीर में मैक्सिमम कारण होते हैं कि जो भी दर्द होता है वो हड्डियों की कमजोरी के कारण ही होता है। और इस चीज में दूध से भी 10 गुना अधिक कैल्शियम है। तो आप समझ सकते हैं कि यदि आप इसका सेवन करेंगे तो आपकी कैल्शियम की कमी कैसे तेजी से पूरी हो जाएगी, आपकी आंखों की रोशनी को बढ़ाएगा, खून की कमी को दूर करेगा। ऐसी है ये चमत्कारी चीज। और दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जिस चीज की बात कर रहे हैं वह है दोस्तों सफेद तिल। दोस्तों सफेद तिल की तासीर गर्म होती है। तिल में calcium, iron, magnesium, zinc, selenium, copper, iron, vitamin B six और विटामिन ई जैसे गुण पाए जाते हैं जो आपके शरीर की इम्यून पावर को बढ़ाने का काम करते हैं, आपके शरीर को बहुत सारी बीमारियों से बचाने का काम करते हैं। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले आपको बताते हैं इसको लेने के फायदे, उसके बाद आपको बताएंगे इसके सेवन की सही विधि और किस टाइम आपको इसका सेवन करना है। सफेद तिल हड्डियों के लिए बेहद अधिक फायदेमंद होते हैं क्योंकि सफेद तिल में कैल्शियम और मैग्नीशियम भरपूर मात्रा में पाया जाता है जो आपकी हड्डियों को मजबूत करके हड्डियों के दर्द से छुटकारा दिलाता है। सफेद तिल का सेवन करके आप अपने दिल को मजबूत बना सकते हैं क्योंकि सफेद तिल में कैल्शियम, मैग्नीशियम, आयरन जैसे गुण पाए जाते हैं जो आपके बैड कोलेस्ट्रॉल को दूर करते हैं। और हमारे दिल में जो भी समस्याएं होती हैं उनका बहुत बड़ा कारण होता है कोलेस्ट्रॉल और दूसरा होता है ब्लड प्रेशर। दोस्तों ये आपके बैड कोलेस्ट्रॉल को दूर करेगा, अच्छे कोलेस्ट्रॉल की मात्रा को बढ़ाएगा और दूसरा आपकी जो ब्लड प्रेशर की बीमारी है उसको भी कंट्रोल करने का काम करेगा, जिससे कि जो आपके दिल को बीमारियां लगती हैं वो दो मुख्य कारण हैं, ब्लड प्रेशर और कोलेस्ट्रॉल। ये इन दोनों को ही ठीक करने का काम करेगा, जिससे कि आपका दिल मजबूत होगा और आप हार्ट अटैक और हार्ट ब्लॉकेज जैसी बीमारियों से बचे रहेंगे। ये आपकी इम्यून पावर को बढ़ाता है, क्योंकि सफ़ेद तिल में एंटीऑक्सीडेंट भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं और एंटीऑक्सीडेंट हमारी इम्यून पावर को मजबूत करते हैं। दोस्तों, ये आपकी मांसपेशियों के लिए भी बहुत अधिक फायदेमंद है, क्योंकि सफ़ेद तिल में प्रोटीन भरपूर मात्रा में पाया जाता है और प्रोटीन हमारी मांसपेशियों और हमारी हड्डियों के निर्माण में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। यदि आपको डायबिटीज है तो डायबिटीज के मरीजों के लिए भी तिल बेहद अधिक गुणकारी हैं, क्योंकि तिल शरीर में इंसुलिन के स्तर को कंट्रोल करता है, जिससे कि वो डायबिटीज की बीमारी से बचे रहते हैं या उनकी डायबिटीज कंट्रोल में बनी रहती है। यदि आपको अस्थमा या सांस से जुड़ी कोई भी बीमारी है, इसमें भी तिल आपके लिए बेहद अधिक फायदेमंद है। वो आपको इन बीमारियों से बचा कर रखते हैं। आपकी आंखों की रोशनी को बढ़ाने में भी तिल बेहद अधिक कारगर है, क्योंकि इसके अंदर एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं जो आपकी आंखों की रोशनी को बहुत हद तक सही करने का काम करते हैं। यदि आपको थायराइड की समस्या है तब भी आप इन तिल का सेवन कर सकते हैं, क्योंकि ये तिल आपकी थायराइड की बीमारी को कंट्रोल करने का काम करते हैं। थायराइड एक ग्रंथि होती है जो हमारे गले में होती है, जो पूरे शरीर में हार्मोन को संचारित करती है। इस ग्रंथि के ठीक से काम ना करने पर थायराइड की समस्या होती है और ये तिल यही काम करते हैं, आपकी इस ग्रंथि को प्रॉपर रूप से बनाकर रखते हैं, क्योंकि तिल में सेलेनियम होता है जो थायराइड हार्मोन को बेहतर काम करने में प्रेरित करता है। तो देखा दोस्तों, तिल कितने अधिक कारगर हैं हमारे शरीर को निरोगी बनाने के लिए। अब बात आती है कि आपने तिल का सेवन करना कैसे है। दोस्तों, आपने क्या करना है, एक चम्मच सफेद तिल लेने हैं और उनको रात भर के लिए एक गिलास पानी में भिगो कर रखना है और सुबह खाली पेट आपने इस पानी को भी पी लेना है और इन तिलों को भी चबा चबा कर खा लेना है। एक तरीका तो ये हो गया। दूसरा हो गया कि आप तिल गुड़ के लड्डू बना सकते हैं, तिल गुड़ की बर्फी बना सकते हैं, तिल गुड़ का गच्चक बनाकर खा सकते हैं, या तिल और बादाम को दूध के साथ उबाल कर भी सेवन कर सकते हैं। यानी आप किसी भी रूप में लीजिए, पर आपने तिल का सेवन करना है और इससे आपका पूरा शरीर निरोगी बन जाएगा। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो। यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए, ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आते रहे। धन्यवाद दोस्तों।